गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग साਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ जी? ਵਧੀਆ सारे, एकदम तंदुरुस्त हो सारे? पक्का पक्का फैमिली में सारे बढ़िया हैं? बच्चा कह रहा है बहुत बढ़िया है सर, आप सुनाओ क्या हाल चाल है? मैं भी बहुत बढ़िया हूँ जी, आपकी दुआएं हैं, आपके पेरेंट्स की ब्लेसिंग्स हैं, मुझे और क्या चाहिए बताओ। अच्छा एक काम करना है, पूरी की पूरी प्रोफेशनल की फैमिली ने आज, पहले बताओ करोगे? चैट बॉक्स के अंदर बताओ क्या जो मैं बोलूँगा वो करोगे? एक बच्चा तो कह रहा है, कह रहा है पहले काम बताओ, ऐसे कैसे करेंगे, आप हमारे कौन लगते हो? नालायक, कोई इतना मुश्किल काम थोड़ा बोलूँगा, आप मेरे छोटे भाई बहनों, आसानी काम बोलूँगा। काम ये है कि आज की वीडियो खत्म होने के बाद ना जितने बच्चे सामने डेली STUDENT दरबार देखते हैं, चाहे वो सौ बच्चे हैं चाहे वो सवा सौ बच्चे हैं, आपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है कि STUDENT दरबार के सेशन आपके कैसे चल रहे हैं, क्या इससे फायदा मिल रहा है, नहीं मिल रहा, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है, नहीं होता। ये सारी बातें अगर आप लिखोगे ना तो जो बाकी सारे बच्चे हैं जो नहीं देख पा रहे, जब वो मैसेज पढ़ेंगे उनको थोड़ा सा लगेगा नहीं यार हमें भी देखना है। क्योंकि सर मेरा दिल ये बात कहता है कि इंडिया का एक एक CS प्रोफेशनल का बच्चा इसको देखे, क्योंकि उसके एग्जाम में काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और मैंने पहले भी कहा था सर, इससे पहले हमने मॉड्यूल वाले क्वेश्चन किए, अब हमने क्या स्टार्ट किया हुआ है कि जो आपके आईसीएसआई का प्रैक्टिस मैनुअल है उसके जो क्वेश्चन है वन बाय वन हमने स्टार्ट किए हुए हैं। और अगर आपको याद आ रहा हो, मैंने कहा था जी आज एग्जाम्पशन वाला चैप्टर आपने रीड करके आना है। अब मुझे नहीं पता कितने बच्चों ने रीड किया है, कितने बच्चों ने रीड नहीं किया, बट जिन्होंने रीड किया होगा अच्छी बात है, नहीं किया कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आज हम क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे उसके। बट आपने एक काम जरूर करना है, सेशन कंप्लीट होने के बाद ना दिल से, ऐसे नहीं बनावटी नहीं, जो दिल से फीडबैक निकलेगा कि STUDENT दरबार से क्या फायदा आपको होता है, प्लीज आपने मुझे जरूर बताना है सर। मुझे पढ़ के बहुत अच्छा लगेगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मुझे आपके लिए और हार्डवर्क करना है, और जो और प्रोफेशनल के बच्चे होंगे ना उनको भी थोड़ा लगेगा नहीं हमें STUDENT दरबार देखने हैं। ठीक है जी, चलो इधर देखो ध्यान से। तो आज हमारे STUDENT दरबार का सेशन नंबर मेरे ख्याल से ट्वेंटी आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, मेरे ख्याल से नाइनटीन है या ट्वेंटी आज हम सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं जी। लास्ट क्लास में इधर देखो ध्यान से जी, लास्ट क्लास में जो आपके आईसीएसआई का प्रैक्टिस मैनुअल था ना, इसके क्वेश्चन हमने स्टार्ट किए थे चैप्टर नंबर वन के। और ये प्रैक्टिस मैनुअल जो है डीटी और आईडीटी वैसे आपके वेबसाइट के ऊपर है, बट कुछ बच्चों को मिल नहीं रहा, इसलिए मैंने TELEGRAM चैनल पे डाल दिया। ठीक है, तो जो बच्चे TELEGRAM चैनल पे नहीं हैं प्लीज़ एक बार ऐड हो जाएं, और जो TELEGRAM चैनल पे हैं वहां से आप डाउनलोड कर लेना दोनों प्रैक्टिस मैनुअल डीटी और आईडीटी के जो आपके इंस्टीट्यूट के हैं, मैंने TELEGRAM चैनल पे डाल दिए हैं। ठीक है, इधर देखो ध्यान से जी, अब हमें क्वेश्चन नंबर टेन आज हमें स्टार्ट करना है जी। क्वेश्चन नंबर नाइन तक हम लास्ट क्लास में कंप्लीट कर चुके थे, क्वेश्चन नंबर टेन आज हमें स्टार्ट करना है GST का। ठीक है, इधर देखो ध्यान से जी, एक बार क्वेश्चन नंबर टेन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं जी। क्वेश्चन नंबर टेन कहना चाह रहा है comment on the applicability of GST in the following independent cases. मतलब जो नीचे आपको टोटल दस केस दिए हुए हैं, it means दस नंबर का हमारा क्वेश्चन है, हर केस एक नंबर का है। वो कह रहे हैं इन पे कमेंट करो कि क्या इस पे GST एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, इस पे आपने कमेंट करना है। सबसे पहला केस कहना चाह रहा है religious pilgrimage organise by Ganjmul गंजुमल, गंजुमल चैरिटेबल ट्रस्ट। अब एक बात मैं सोच के बताना सर, अगर आपको ध्यान आ रहा हो, आपने एग्जम्पशन नोटिफिकेशन जब की होगी ना, उसमें एंट्री नंबर 60 आपने की होगी। अच्छा, ये जो आपका वर्ड लिखा हुआ है पिलग्रिमेज का मतलब क्या होता है जी? पिलग्रिमेज का मतलब होता है यात्रा, मतलब जो आपकी रिलीजियस यात्रा होती है। याद करो आपने एंट्री नंबर 60 में ये किया होगा कि अगर कोई स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन जो है अगर वो ये प्रोवाइड करवाएगी उस केस में एग्जम्पशन में कवर होगा, अगर कोई चैरिटेबल ट्रस्ट ये ऑर्गेनाइज करवाएगा उस केस में एग्जम्पशन में कवर नहीं होगा। तो ये बात कहना चाह रहे हैं रिलीजियस यात्रा organise by Ganjumal charitable trust, क्या इस पे GST लगेगा नहीं लगेगा? आंसर इज यस लगेगा। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं सर, ये देखो आपके सामने एंट्री नंबर 60 है। ये वैसे आपका मॉड्यूल नहीं है, आपका मॉड्यूल दिखाऊं, ये आपका मॉड्यूल है। इसकी अगर एंट्री नंबर 60 पढ़ोगे, ये देखो जी, ये आपके सामने है एंट्री नंबर 60। एक बार पढ़ना नहीं क्या लिखा है यहाँ पे, लिखा हुआ है service by a specified organisation in respect of religious pilgrimage facilitated by government of India under bilateral arrangement जो होगी वो एग्जाम्प्ट होगी, अदरवाइज एग्जाम्प्ट नहीं होगी। अब ये मॉड्यूल है जो सीए फाइनल वाले बच्चे हैं ना, जो सीए फाइनल वाले बच्चे हैं उनका मॉड्यूल है। एक बार चेक करो, देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है जो आपकी रिलीजियस यात्रा होती है, जो ये रिलीजियस यात्रा होती है ऑर्गेनाइज बाय चैरिटेबल और religious trust are not exempt, मतलब वो एग्जम्पशन में कवर नहीं होंगे। एग्जम्पशन में फिर क्या कवर होंगे? Only such service of religious pilgrimage as are provided by specified organisation in respect of religious pilgrimage facilitated by government of India, वही एग्जम्पशन में कवर होंगे, अदरवाइज एग्जम्पशन में कवर नहीं होंगे। अब एक बच्चा कहता है सर ये स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन में क्या चीजें कवर होंगी और क्या कवर नहीं होंगी? देखो जी यहाँ पे नीचे आपको दिया हुआ है, ये देखो हज कमेटी ऑफ इंडिया, ठीक है, या कुमाऊं मंडल विकास निगम लिमिटेड, एक गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड अंडरटेकिंग, ठीक है। ये देखो ये, ये दो चीजें जो हैं, एक तो हज कमेटी ऑफ इंडिया हो गया और एक आपका हो गया जी कुमाऊं मंडल विकास निगम लिमिटेड जो है, ये दोनों जो हैं ये आपके स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन में कवर होती हैं, इनको छोड़ के कोई भी यहाँ पे कवर नहीं होगा, ठीक है। तो कई बार ना रटने वाला बच्चा जो है ना, अब जो ये रट, रटके गया है कि हाँ भाई रिलीजियस यात्रा जो होती है वो एग्जम्पशन में कवर है, नो डाउट वो एग्जम्पशन में कवर है, बट ऐसा नहीं है कि वो कोई भी कोई दे रहा हो। इट मीन्स अगर कोई स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन वो प्रोवाइड करवा रहा है फिर एग्जम्पशन में कवर होंगी, अदरवाइज वो कवर नहीं होंगी। और स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन में कौन कवर होता है ये आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है जी, ठीक है जी। तो ये एंट्री आपकी है एंट्री नंबर 60 जी। अब जो आपके इंस्टीट्यूट ने पहला क्वेश्चन डाला है वो ये कह रहा है कि अगर चैरिटेबल ट्रस्ट है उसने ये सर्विस दी है तो एग्जाम्प्ट है या टैक्सेबल है? टैक्सेबल है जी, पहली सर्विस हो गई टैक्सेबल, लोरी पहला हो गया टैक्सेबल। उसके बाद देखो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मिल्क, आपने बोल देना नहीं, मिल्क की ट्रांसपोर्टेशन एग्जाम्प्ट है या टैक्सेबल है? एग्जाम्प्ट है। अगर आपको एंट्री नंबर 20 और 21 ध्यान आ रही हो, मिल्क की ट्रांसपोर्टेशन जो है वो एग्जम्पशन में कवर है, तो ये कवर हो जाएगी जी एग्जाम्प्ट।
उसके बाद देखो अगला जी, transportation of goods on a consignment transported in a single goods carriage for seven thousand. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर आपको एंट्री नंबर 21 ध्यान आ रही हो सर, अगर सिंगल गुड्स कैरेज होगा उसमें एग्जम्पशन लिमिट 1500 रुपए की होती है। अगर सिंगल गुड्स कैरेज होगा उसमें एग्जम्पशन लिमिट 1500 रुपए की होती है, और यहाँ पर वैल्यू कितनी है 7000, तो एग्जम्प्ट हो गया टैक्सेबल होगा, टैक्सेबल होगा, तो ये क्या हो जाएगा टैक्सेबल। उसके बाद कह रहे हैं transportation of chairs for a single consignee, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर सिंगल कंसाइनमेंट की बात करूंगा तो लिमिट आपकी 1500 रुपए की है, अगर सिंगल कंसाइनी की बात करूंगा तो लिमिट आपकी 750 रुपए की है, अगर आपको ध्यान आता हो। एक बच्चा कह रहा है यार यही तो पंगा होता है यार, एग्जम्पशन, एग्जम्पशन वाला चैप्टर सर करवा दो ना प्लीज एक बार। वैसे मैंने एग्जम्पशन की दो क्लास अपने यूट्यूब चैनल पे डाली हुई है, एक बार उन दो क्लास को देख लेना, ठीक है। बाकी टेंशन मत लो सर, एग्जाम पूरे चांसेस हैं पोस्टपोन होंगे, और अगर एग्जाम पोस्टपोन होंगे तो मैं क्वेश्चन के साथ साथ ना कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक GST और इनकम टैक्स के होंगे वो भी मैं रिवीजन करवा दूंगा, तो आप टेंशन मत लो सर। और वैसे एग्जाम 100% पोस्टपोन होंगे तो जितने ज़्यादा पोस्टपोन होंगे ना उतनी ज़बरदस्त तैयारी करवा दूंगा मैं आपको, ठीक है जी। पहले मेरा टारगेट क्या है, पहले क्वेश्चन कंप्लीट करवाने, बाकी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे अगर हमें थोड़ा सा भी टाइम मिलेगा उसकी रिवीजन भी मैं करवा दूंगा, ठीक है। बट एक बार एग्जाम्पशन के दो लेक्चर यूट्यूब के ऊपर डले हुए हैं, एक बार वो देख लेना जी उन दोनों में, या अगर आपने एग्जाम्पशन पहले पढ़ी हो आपको याद आ रहा होगा, अगर सिंगल कंसाइनमेंट की बात करूंगा, सिंगल गुड्स कैरेज की बात करूंगा, लिमिट आपने 1500 की पड़ी होगी, और अगर सिंगल कंसाइनी की बात करूंगा लिमिट आपने 750 की पड़ी होगी एंट्री नंबर 21 के अंदर। अब एक बार चेक कर लो जी, transportation of chair of for a single consignee in the goods carried वो 900 है। अब अगर 900 है तो ये 750 से ऊपर है, टैक्सेबल या नॉन टैक्सेबल? टैक्सेबल, तो ये भी क्या हो जाएगा टैक्सेबल। उसके बाद देखो जी, service provided by way of vehicle parking to general public in a shopping mall. हाँ जी, क्या ये व्हीकल पार्किंग की सर्विस एग्जाम्प्ट है या टैक्सेबल है? टैक्सेबल है। अगर आपको ध्यान आ रहा हो, वॉशरूम की सर्विस हो गया, बाथरूम की सर्विस हो गया, जनरल यूटिलिटी की सर्विस हो गया, ये नॉर्मली एग्जाम्प्ट है, बट जो आपकी पार्किंग की सर्विस हो गया वो एग्जाम्पशन में कवर नहीं है, टैक्सेबल है, ठीक है जी। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगी टैक्सेबल। उसके बाद देखो जी, service provided by business facilitator to an insurance company in urban area. आपने बोल देना अर्बन एरिया एग्जाम्प्ट या टैक्सेबल? टैक्सेबल। अगर रूरल एरिया की बात करते फिर एग्जाम्पशन की बात होती है, अर्बन एरिया में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा जी। उसके बाद जी milling, milling of paddy into rice, अगर पैडी को राइस में कन्वर्ट कर रहे हैं, milling of paddy into rice, अगर पैडी को राइस में कन्वर्ट कर रहे हैं तो जो आपके प्रोसेसिंग चार्जेस होंगे ना, सिर्फ प्रोसेसिंग चार्जेस पे GST लगेगा। वैसे पैडी भी एग्जाम्प्ट है और राइस भी एग्जाम्प्ट है, मैं दोबारा बोलूंगा जी, वैसे पैडी भी एग्जाम्प्ट है राइस भी एग्जाम्प्ट है, बट अगर पैडी को राइस से कन्वर्ट करने में जो प्रोसेसिंग चार्जेस होते हैं उस प्रोसेसिंग चार्जेस पर GST एप्लीकेबल होता है।
ठीक है जी। तो प्रोसेसिंग चार्जेस जो होंगे उस पर आपका GST लगेगा, बस ये बात ध्यान दो। उसके बाद जी service provided by state government and private service provided by way of transportation of patient in ambulance. आपने बोलते ना हेल्थ केयर सर्विस, याद करो हमने क्लास में जब हेल्थ केयर सर्विस की थी, मैंने कहा था अगर ट्रांसपोर्टेशन डिसीज की है, it means अगर मरे हुए की ट्रांसपोर्टेशन है, फिर तो याद करो वो नेगेटिव लिस्ट में कवर है। याद करो सर आपने GST में शेड्यूल थ्री आपने किया होगा, शेड्यूल थ्री का पैरा फोर आपने किया होगा, मरने के बाद की सर्विस, उसमें था ना फ्यूनरल हो गया, बुरियल हो गया, उसमें था transportation of disease. It means जो आदमी मर जाएगा उसकी ट्रांसपोर्टेशन नेगेटिव लिस्ट में कवर है, और जो पेशेंट होंगे उसकी ट्रांसपोर्टेशन जो होगी वो एग्जम्पशन लिस्ट में कवर है। तो क्या ये एग्जम्प्ट है या टैक्सेबल है? ये एग्जम्पशन में कवर हो जाएगा। उसके बाद जी service by way of slaughtering of animal, हाँ जी एग्जम्पशन में कवर है या टैक्सेबल में कवर है, ये भी आपके एग्जम्पशन लिस्ट के अंदर आती है। और transportation of passenger by non AC, non AC railways, आपने बोल देना जी एसी रेलवेज जो है, क्या लिखा था याद करो एग्जम्पशन लिस्ट में लिखा था railways other than AC railways और first class. It means first class railways वो टैक्सेबल होंगी, एसी रेलवेज जो होंगी वो टैक्सेबल होंगी, जो नॉन एसी रेलवेज होंगी वो क्या हो जाएंगी, एग्जम्प्ट हो जाएंगी। तो वो कह रहा है पैसेंजर की ट्रांसपोर्टेशन अगर नॉन एसी रेलवेज में होगी उसका ट्रीटमेंट क्या करोगे भाई साहब, एग्जम्पशन में कवर होगी, उस केस में कोई भी टैक्सेबिलिटी नहीं होगी। तो ये हमारे आंसर हैं जी। अब एक बार इंस्टीट्यूट का आंसर चेक कर लो। देखो जी पहले का आंसर टैक्सेबल, हमने भी क्या लिखा है टैक्सेबल। दूसरे का आंसर मिल्क की ट्रांसपोर्टेशन है, तो ये क्या है एग्जम्प्ट है, यहाँ पर भी एग्जम्प्ट है। तीसरा क्या है जी, अगर सिंगल गुड्स कैरेज है उसके उसमें पंद्रह सौ रुपये की लिमिट है, इसलिए क्या हो जाएगा टैक्सेबल। देखो यहाँ पे क्या लिखा है GST पेबल। अगले में साढ़े सात सौ की लिमिट है, ठीक है, बट वहाँ पे लिमिट कितनी नौ सौ रुपये, इसलिए GST पेबल हो जाएगा। उसके बाद फिर आपका व्हीकल पार्किंग हो गया जी, देखो नोट एग्जम्प्ट फ्रॉम GST, वो एग्जम्प्ट नहीं है। उसके बाद service provided by business facilitator to an insurance agent in urban area, urban area वाली जो है वो एग्जम्पशन में कवर नहीं है। उसके बाद देखो जी यहाँ लिखा हुआ है GST is payable as milling of paddy into rice on job work basis is liable to GST at the rate of five percent on the processing charges and not on the entire value. वो तो मैंने पहले भी कहा जी, राइस की वैल्यू पे GST एप्लीकेबल नहीं होगा, जो प्रोसेसिंग चार्जेस होंगे उस पर जितने चार्जेस लिए होंगे उस वैल्यू पे GST एप्लीकेबल होगा, बस ये बात ध्यान दो। उसके बाद देखो जी पेशेंट की ट्रांसपोर्टेशन ये आपके एग्जम्पशन में कवर होगी, हेल्थ केयर सर्विस एग्जम्प्ट हो गई जी। उसके बाद आपका GST is not payable as per service by slaughtering of animal are exempt, that is entry number 56। और जो पैसेंजर की ट्रांसपोर्टेशन है नॉन एसी रेलवे की, वो भी किस में कवर होगी, एग्जम्पशन में कवर होगी। ठीक है, तो ऑलमोस्ट हमारे सारे आंसर सही हैं अगर आपने ध्यान से देखे हो जी। ठीक है जी, हाँ। अच्छा एक बात, जिन जिन बच्चों ने एग्जम्पशन का चैप्टर घर से पढ़कर आए हैं उनके तो मे बी दस में दस सही होंगे, जो पढ़ के नहीं आए कम से कम सर दस में से ना सात सात आठ तो सही होने चाहिए। एक दो में कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर सात आठ भी सही नहीं है, तीन चार सही है, फिर it means exemption के चैप्टर में दिक्कत आ रही है।
और आपके एग्जाम में प्रोफेशनल चाहे न्यू सिलेबस वाला बच्चा हो चाहे ओल्ड सिलेबस वाला बच्चा हो, कम से कम पाँच नंबर का क्वेश्चन बनता है जी एग्जम्पशन में से। ठीक है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, दो लेक्चर एग्जम्पशन के मैंने यूट्यूब पे डाले हुए हैं, एक बार वो देख लेना। ठीक है, उसके बावजूद भी मैंने क्या बोला, कमिटमेंट मैंने क्या किया, अगर थोड़े से एग्जाम पोस्टपोन होते हैं, जो चांसेस पूरे सौ परसेंट है होने के, सौ भी नहीं दो सौ परसेंट ही हैं, बहुत जल्दी नोटिफिकेशन आएगी, अगर होते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं उसकी रिवीजन मैं कराऊंगा जी। ठीक है, आप उसकी टेंशन मत लो, जबरदस्त रिवीजन करा दूंगा, आप कहोगे सर क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी होगी और रिवीजन भी हो गई। ठीक है जी, लो जी अब अगले क्वेश्चन पे आओ जी, question number eleven. Question number eleven भी जो है ना, ये हमारे एग्जम्पशन का है और एग्जम्पशन का ही क्वेश्चन है। एक बार चेक करना क्वेश्चन में इलेवन में क्या लिखा हुआ है। वो कह रहे हैं mister Hemant Kumar a registered supplier of Chandigarh has receive an amount of rupees fifty thousand for providing service of a selector of a national team to recognise sports body in India. Will he be liable to charge GST on the same? What will be the status if Mr. Hemant Kumar do not any other income except 50,000 and mention above? उसने दो क्वेश्चन पूछे हैं। पहली बात तो पचास हजार रुपये टैक्सेबल या नॉन टैक्सेबल, और दूसरी बात अगर सिर्फ उसकी पचास हजार रुपए की इनकम हो और दूसरी कोई भी इनकम ना हो, उस केस में क्या होगा। मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, याद करो एंट्री नंबर 68, एग्जम्पशन की एंट्री नंबर 68 में साफ साफ लिखा है जी, एम्पायर की सर्विस जो है, अंपायर की सर्विस जो है, रेफरी की सर्विस जो है, कोच की सर्विस जो है, टीम मैनेजर की सर्विस जो है, वो नॉर्मली एग्जम्पशन में आती है। आपको मैं एक बार एंट्री नंबर 68 खोल के दिखा देता हूँ, एक बार चेक करो सर एंट्री नंबर 68 में क्या लिखा है। ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है जी, वो कह रहे हैं service provided to a recognise sports body by an individual as player, referee, umpire, coach, team manager. इसमें कहीं पर भी सिलेक्टर की बात नहीं हो रही। It means अगर कोई सिलेक्टर की सर्विस होगी, अगर वो रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी को दे रहा है तो भी वो टैक्सेबल में कवर होगी, एग्जम्पशन में कवर नहीं होगी। और याद करो मैंने क्लास में कहा भी था, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इवन एक बार नहीं कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है सिलेक्टर वाला। और रटने वाला बच्चा ये बात ध्यान दे रही, रटने वाला बच्चा ये बात ध्यान दे, आपके जो एग्जम्पशन में कवर होंगे प्लेयर्स कवर होंगे, रेफरी कवर होंगे, अंपायर की सर्विस कवर होगी, कोच की सर्विस होगी, टीम मैनेजर की होगी, कहीं पर भी सिलेक्टर की सर्विस नहीं आ रही। अब अगर सिलेक्टर की सर्विस नहीं आ रही तो क्या ये सर्विस टैक्सेबल या नॉन टैक्सेबल? ऑब्वियस सी बात है टैक्सेबल, मतलब पचास हजार रुपए क्या हो जाएंगे, टैक्सेबल हो जाएंगे। बट, बट उसने क्या बोला है, what will be the status if mister Hemant Kumar do not have any other income except fifty thousand as mention above. अब अगर उसकी पचास हजार के अलावा और कोई इनकम ही नहीं है, फिर ये क्या हो जाएंगे, नॉन टैक्सेबल, क्योंकि बीस लाख तक तो रजिस्ट्रेशन करवाने की रिक्वायरमेंट ही नहीं होती। मेरे बच्चे, मेरे नोनू, मेरे सोनू, एक बात मुझे बताओ, याद करो जो हमने चैप्टर किया था रजिस्ट्रेशन का, अगर कोई सर्विस देने वाला होगा तो सर्विस वाले केस में बीस लाख की लिमिट होती है।
सर्विस वाले केस में 20 लाख की लिमिट होती है। अब अगर सर्विस वाले केस में 20 लाख की लिमिट होगी, यहाँ सिर्फ 50,000 पे है, that is not liable for registration. और अगर नॉट लाइबल होगा उस केस में GST की बात ही नहीं होगी। ठीक है जी, तो एक बार आंसर देख सकते हो आप। पहले तो उसने बोला कि mister Hemant liable to charge GST 50,000 पे, क्योंकि सिलेक्टर की सर्विस एग्जम्पशन में कवर नहीं है। फिर कह रहे हैं इन केस द टर्नओवर अगर उसकी 20 लाख से कम है तो वो लाइबल नहीं है। क्यों? क्योंकि वो GST में रजिस्ट्रेशन करवाने के लाइबल ही नहीं होगा। तो दोनों आंसर दिए हैं जी। पहले केस में नॉर्मल देखा जाए तो लाइबल है, दूसरे केस में अगर 50,000 है तो 20 लाख से कम है, उस केस में क्या बन जाएगा, नोट लाइबल बन जाएगा। ठीक है जी, लो ये क्वेश्चन नंबर 11 हो गया। अब दोनों क्वेश्चन हमारे किसके थे जी, एग्जम्पशन के थे। कोई दिक्कत तो नहीं है? एक बच्चा उदास बैठा है, मेरा यार इतने सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कैसे होगी? होगी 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 सर, टेंशन मत लो, आराम से डेली बेस बस यहाँ पे ना डेली आधा पौना घंटा के एक घंटा के बस बैठ जाया करो और सिर्फ क्वेश्चन को समझा करो। अगर आपने सुनना भी स्टार्ट कर दिया ना मुझे, ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी। उसके बाद देखो जी अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 देखो जी कितना बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 12 है mister Bhudev, mister Bhudev an unregistered person receive commission of 21 lakh as an insurance agent from insurance company, will he be required to charge GST on the same? मतलब मिस्टर भूदेव हैं वो अनरजिस्टर्ड पर्सन है, उसने 21 लाख रुपए का कमीशन रिसीव किया एज इंश्योरेंस एजेंट, जो उसने सर्विस दी थी इंश्योरेंस कंपनी को। तो गवर्नमेंट कह रही है ये पर्सन जो है इंश्योरेंस एजेंट जो है, क्या वो GST पे करने के लायबल है? अब अगर कोई बच्चा मेरी फैमिली में सिंगल बच्चा भी इंटेलिजेंट होगा ना, उसको याद आ गया होगा रिवर्स चार्ज वाला चैप्टर। रिवर्स चार्ज में अगर कोई इंश्योरेंस एजेंट इंश्योरेंस कंपनी को सर्विस देगा उस केस में रिवर्स चार्ज में कवर होता है। और अगर इंश्योरेंस एजेंट इंश्योरेंस सर्विस को देगा, अगर उस केस में रिवर्स चार्ज लगेगा तो एजेंट GST पे नहीं करेगा, उसके बिहाफ पर कंपनी GST पे करेगी। और अगर कंपनी GST पे करेगी तो उस केस में क्या मुझे रजिस्ट्रेशन करवाने की लाइबिलिटी है? आंसर इज नो, क्योंकि जब मुझे GST ही पे नहीं करना, मैं दोबारा बोलूंगा जी, एजेंट को GST पे नहीं करना, कंपनी को GST पे करना है। और जब कंपनी GST पे करेगी तो मुझे GST पे ही नहीं करना, और अगर मुझे GST पे नहीं करना इट मींस मुझे GST में आने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो उसने मुझे क्या बोला है, विल ही, ही का मतलब insurance agent, will he be required to charge GST on the same? Answer is no, उसको कोई रिक्वायर, रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि ये काम जो है वो रिवर्स चार्ज में कवर होगा, फॉरवर्ड चार्ज में कवर नहीं होगा। आंसर देख लो जी, देखो ये क्या लिखा है, though commission for providing insurance agent is service is liable to GST, the tax payable is paid by recipient, क्योंकि वो रिवर्स चार्ज में कवर है। Mister Bhudev will not be liable to pay GST on such commission, instead the insurance company will pay tax under reverse charge on the particular transaction. मतलब कंपनी GST पे करेगी, इंश्योरेंस एजेंट मिस्टर भूदेव जो होंगे वो इस पे कोई GST पे नहीं करेंगे, बस ये बात ध्यान देना। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन नंबर 12 था जी।
आ रहा है क्वेश्चन करने में मजा? तो अगर एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं तो टेंशन तो नहीं लोगे बिल्कुल भी। आगे बढ़ो फिर। अगला क्वेश्चन तो सर ऐसे ही प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है, can we call GST is a game changer in long term? मतलब क्या हम GST को लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में नहीं कह रहे, लॉन्ग टर्म में कह रहे हैं, मतलब दूर का विजन देख के क्या इसको गेम चेंजर बोल सकते हैं? आंसर इज यस, बिल्कुल बोल सकते हैं सर, क्योंकि सर एक बात मैंने सोच के बोला, 17 टैक्स को खत्म करके आज एक गवर्नमेंट GST लेकर आई है। अब जो गवर्नमेंट ने 17 टैक्स खत्म करके गवर्नमेंट ने GST को इंसर्ट किया तो ऑब्वियस बात है कुछ सोच समझ के किया होगा। और आप सब जानते हो आज GST में कहीं पर भी कैस्केडिंग नहीं है, कुछ पॉइंट को छोड़ के हर केस में आपको आईटीसी मिल जाता है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती ही क्या थी कि आईटीसी पहले कुछ केस में मिलता नहीं था, कैस्केडिंग होता था। अब जब वो कैस्केडिंग खत्म हो गया तो आने वाले टाइम में क्या होगा, प्राइस कम होंगे, प्राइस कम होंगे तो लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट निकल के आएगा। अभी नहीं पता लग रहा, बट आने वाले टाइम में गवर्नमेंट ये बात कहती है इसका बेनिफिट बहुत होगा, क्योंकि वन नेशन वन टैक्स है, पूरे इंडिया में कहीं पर भी जाओगे प्रोविजन सेम होंगे, पूरे इंडिया के क्लाइंट तुम हैंडल कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको वैट पढ़ना पड़ेगा, एक्साइज पढ़ना पड़ेगा, सर्विस टैक्स पढ़ना पड़ेगा, वो सारी बातें पढ़नी है। जितने भी आपके ओल्ड टैक्स थे वो सारे खत्म करके गवर्नमेंट लेकर आ गई है GST. तो पूरे इंडिया में सभी प्रोविजन सेम एप्लीकेबल होंगे, और अगर सेम प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे तो ऑब्वियस सी बात है क्लाइंट बेस बढ़ेगा। और जब क्रेडिट का, जब आईटीसी का सीमलेस फ्लो चलेगा तो कैस्केडिंग नहीं होगा, कैस्केडिंग नहीं होगा तो कई बार डबल टैक्स नहीं होगा। अब अगर डबल टैक्स नहीं है, कैस्केडिंग नहीं है, मल्टीपल टैक्स खत्म हो चुके हैं, मल्टीपल टैक्सेबल इवेंट खत्म हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे विन विन सिचुएशन होगी, ये बात ध्यान देना। तो क्या ये गेम चेंजर होगा जी? बिल्कुल गेम चेंजर होगा जी। देखो यहाँ पे लिखा होगा, देखो the heart of, the heart of GST system is the seamless, मैंने, मैंने कहा ना दिल, उसका दिल क्या है? The heart of GST system is the seamless input credit availability which help to reduce the cost and cascading effect. वही बात आ गई जी। The simplified procedure for smaller taxation, जैसे इसमें कॉम्पोजिट स्कीम है, ठीक है, कॉम्पोजिट वालों को एनुअली रिटर्न फाइल करनी है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बहुत कम मेंटेन करने हैं, काफी सारे गवर्नमेंट ने पेनल्टीज वेव ऑफ कर दी है, मतलब काफी सारी चीजें हैं जो government day by day base पे करती जा रही है। तो गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है कि हम धीरे धीरे कंप्लाइंस सिंपल कर रहे हैं। अब अगर कंप्लाइंस सिंपल होंगे, छोटे मोटे बिजनेसमैन को फायदा मिलेगा, आईटीसी मिलेगा, उस केस में भैया GST के अंदर फायदा होगा। देखो वही बात लिखी है जी, considering the improvement in case in ease of doing business and the significant socio economic impact, GST can be called a game changer in long run. तो वैसे एग्जाम में ना चांसेस बहुत कम है क्वेश्चन बनेगा, चांसेस बहुत कम है क्वेश्चन बनेगा, बट हमारे प्रैक्टिस मैनुअल में दिया हुआ है तो मे बी क्वेश्चन बन जाए, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है।
उसके बाद एक क्वेश्चन नंबर 14 ऐसा दिया हुआ है जो एग्जाम में किसी काम का नहीं है जी। उसमें कह रहे हैं जी कुछ ना मोस्ट ऑफ कॉमन गुड्स जो GST में एग्जाम्प्ट है। अब ये गुड्स की इतनी लंबी चौड़ी लिस्ट आपको याद नहीं करनी, ये प्रैक्टिकल लाइफ के लिए है, बट इन्होंने कुछ कॉमन गुड्स दिए हैं जो GST में एग्जाम्प्ट हैं। तो अगर एक बार आपको रीड करने हैं एग्जाम्प्ट कर सकते हो। वेजिटेबल्स हो गया, फ्रूट्स हो गया, नट्स हो गया, लिव एनिमल्स, लाइव एनिमल हो गया, मीट हो गया, फिश हो गया, टी, कॉफी, स्पाइसेस, ठीक है। उसके बाद ग्रेन्स हो गया, शुगर हो गया, वाटर हो गया, सीड्स हो गया, बेक्ड फूड हो गया। मतलब ये काफी सारे गुड्स की लिस्ट है। ये आपको मैं दोबारा बोल रहा हूँ, रटनी नहीं है, कहीं बिना बात के रटने के लिए बैठ जाओ, रट के फायदा कुछ भी नहीं है, ठीक है। उन्होंने एक नॉर्मल क्वेश्चन बना दिया कि कुछ गुड्स हमें यहाँ पे बता दो जो एग्जाम्पशन में कवर है, ठीक है। तो अगर इनमें से आपको 8-10 भी याद हो जाती हैं, ये बहुत बड़ी बात है। ऐसा नहीं है कि 20-20 25-25 याद करोगे। अगर बाई चांस, वैसे तो चांस है ही नहीं, बट अगर बाई चांस क्वेश्चन बन गया 5 नंबर में तो आपको कम से कम 10 गुड्स लिख के आने पड़ेंगे, ठीक है। तो अगर इस पूरी लिस्ट में 10 गुड्स भी आपको याद होंगे तो 5 नंबर आपको मिल जाएंगे। हाँ भाई ये गुड्स हैं, GST में एग्जाम्प्ट है, बात खत्म होती है, ठीक है। तो अब जाके चैप्टर नंबर 1 जो है ना, अब जाके चैप्टर नंबर 1 हमारा पूरा खत्म हो जाता है। तो चैप्टर नंबर 1 के प्रैक्टिकल क्वेश्चन हमने सारे कंप्लीट कर लिए थे। चैप्टर नंबर 1 के प्रैक्टिस मैनुअल के सारे क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का पक्का आगे बढ़ सकते हैं। लो जी अब मैं आ रहा हूं जी चैप्टर नंबर 2 की तरफ आ रहा हूं। चैप्टर नंबर 2 आपका है जी सप्लाई का। आओ जी अब वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 पढ़ना। क्वेश्चन नंबर 1 क्या लिखा हुआ है? क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है discuss in brief taxable event and scope of the term supply under GST। पहली बात तो ये कहना चाह रहे हैं जी टैक्सेबल इवेंट क्या है GST में वो बताओ, और सप्लाई की डेफिनेशन क्या है वो बताओ। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर मैं GST के टैक्सेबल इवेंट की बात करूंगा तो क्या GST सेल पर है, मैन्युफैक्चरिंग पर है, सर्विस पर है या सप्लाई पर है? सप्लाई पर। तो पहली बात टैक्सेबल इवेंट जो GST का होगा ना वो सप्लाई होगा। और आपसे बढ़िया पूरे विश्व के अंदर कौन जानता है? याद करो मैंने क्लास में कहा था सप्लाई आपकी सेक्शन 7 में डिफाइन है, और सेक्शन सेवन वन ए जो आपका है उसमें सभी तरह की सप्लाई कवर होंगी। For example sale, transfer, disposal, barter, exchange, licence, lease और रेंटल, अगर वो इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में होंगी और अगर विद कंसीडरेशन होंगी वो सप्लाई में कवर हो जाएंगी। तो उसने मुझसे पहला क्वेश्चन मांगा ही क्या है, पहले क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है भैया टैक्सेबल इवेंट डिफाइन कर दो। तो भैया टैक्सेबल इवेंट तो सप्लाई है, और दूसरा सप्लाई की डेफिनेशन सेवन वन ए की जो आपकी डेफिनेशन होगी वो यहाँ पे आ जाएगी, और सेवन वन बी में आपके इंपोर्ट ऑफ सर्विस कवर है, और सेवन वन सी में जो फ्री वाले काम होंगे वो भी आपके सप्लाई में कवर हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल था जी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो लिखना क्या है, टैक्सेबल इवेंट कौन सा हमारा है, ना तो सेल है ना सर्विस है, क्या है हमारा, सप्लाई है। और सप्लाई डिफाइन किसमें की है, सेक्शन सेवन वन ए, सेवन वन बी और सेवन वन सी जो हैं ये तीनों ही हमारे सप्लाई के हैं, ठीक है जी। ये क्वेश्चन नंबर 1 है। उसके बाद देखो जी क्वेश्चन नंबर 2 कह रहे हैं व्हाट और the what are the necessary element that constitute supply under CGST और SGST एक्ट 2017।
वो ये बात कहना चाह रहे हैं, in order to constitute supply the following element are required to be specified. एक बात मैंने सोच के बोलना, इट मीन्स एलिमेंट ऐसे कौन कौन से नेसेसरी हैं अगर हमें किसी भी काम को सप्लाई में कवर करना है तो एलिमेंट कौन कौन से जरूरी हैं। पहली बात तो वो गुड्स और सर्विस में कवर होने चाहिए। सेकंड बात, अगर वो विद कंसीडरेशन में है तो इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में होना जरूरी है। तीसरी बात, टैक्सेबल पर्सन ने सप्लाई की हो। और चौथी बात, by any person to another person हो या ना हो। और अगर फ्री वाले काम भी होंगे तो भी वो सप्लाई में कवर हो जाएंगे अगर वो शेड्यूल वन के चारों पैरा में कवर हो जाते हैं। मैं दोबारा बोलूंगा जी, सप्लाई के लिए नेसेसरी मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट कौन कौन से हैं। पहला जी वो सर्विस, मतलब जो वो गुड्स और सर्विस की सप्लाई में कवर होना चाहिए। दूसरा जी अगर फ्री वाले काम हैं तो शेड्यूल वन में कवर होनी चाहिए। तीसरा अगर विद कंसीडरेशन है तो इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में कवर होना चाहिए। और चौथा, सप्लाई जो की हो वो टैक्सेबल पर्सन ने की हो, नॉन टैक्सेबल पर्सन ने ना की हो। तो देख लो जी एक बार क्या लिखा है, activity involve supply of goods और सर्विस बोथ, वही अगर विदाउट कंसिडरेशन है तो वह शेड्यूल वन, ठीक है, in the in the course और furtherance of business except import of service, क्योंकि इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाले केस में याद करो इंपोर्ट ऑफ सर्विस क्या लिखा था, import of service with consideration whether or not in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाले केस में तो चाहे वो इन द कोर्स में हो या ना हो, हर केस में इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाला केस तो सप्लाई में कवर हो ही जाएगा। उसके बाद ये सप्लाई टैक्सेबल सप्लाई होनी चाहिए और टैक्सेबल पर्सन ने सप्लाई की हो, ये बात ध्यान देना। तो ये आपकी नेसेसरी एलिमेंट हैं सप्लाई को जानने के लिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर टू है, ये भी बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, सप्लाई के चैप्टर में ये सारी बातें आपने पढ़ी हुई हैं, ठीक है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, वो कह रहे हैं हाउ टू कैलकुलेट GST. बताओ GST कैसे कैलकुलेट करें, बिल्कुल गिरा हुआ क्वेश्चन जी, इससे आसान क्वेश्चन बन नहीं सकता। अब GST कैसे कैलकुलेट करेंगे जी, दो चीजें होंगी, या तो वैल्यू में GST इंक्लूड होगा या वैल्यू में GST एक्सक्लूड होगा। अब आपसे बढ़िया कौन जानता है, अगर वैल्यू में, सोच समझ के बोलना जी, अगर वैल्यू में GST इंक्लूड हो तो इंक्लूसिव वैल्यू से एक्सक्लूसिव वैल्यू कैसे निकालते हैं। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है, अगर वैल्यू में GST इंक्लूड है तो इंक्लूसिव वैल्यू से एक्सक्लूसिव वैल्यू कैसे निकालोगे। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मान लो आपको वैल्यू दी है एक लाख अठारह हजार में, इस पे अठारह परसेंट ना, इस पे अठारह परसेंट GST इंक्लूड है। अब अगर इसमें GST एटीन परसेंट इंक्लूड है तो फिर क्या करोगे, one lakh eighteen thousand divide by, जल्दी बोलो क्या करोगे, one lakh eighteen thousand divide by one one eighteen multiply eighteen, ये आपका GST निकल के आ जाएगा। और अगर डिवाइड बाय हंड्रेड करोगे तो क्या निकल के आ जाएगी, वैल्यू निकल के आ जाएगी। बट अगर वैल्यू में GST इंक्लूड नहीं है, मतलब एक्सक्लूसिव है, फिर आप क्या करोगे, जितनी वैल्यू दी होगी उसको GST के रेट से मल्टीप्लाई करके जो भी GST का रेट होगा अपना GST निकाल दो।
तो पहली बात तो सर ये समझ लो, पहली बात तो ये समझ लो भैया, अगर आपको GST निकालना है तो देखो क्या लिखा है, टैक्सेबल अमाउंट मल्टीप्लाई GST, और अगर आपको इंक्लूसिव दिया हुआ है तो देखो वही बात यहाँ पे दी हुई है कि अगर पाँच सौ पच्चीस रुपये में GST इंक्लूड है तो पाँच सौ पच्चीस डिवाइड बाई एक सौ पाँच मल्टीप्लाई पाँच हो गया, पच्चीस रुपये का GST आ गया और पाँच सौ रुपये का वैल्यू आ गई, ये आपका निकल के आ रहा है जी। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है जी, और दोनों केस आपको बता के आने हैं कि अगर इंक्लूसिव है उस केस में क्या होगा और अगर एक्सक्लूसिव है उस केस में क्या होगा, ये सारी बातें आपके सामने है। और मैं नहीं मानता ये क्वेश्चन मुश्किल है जी, अभी मुश्किल तो आगे जाके आएंगे सर, अभी तो बिल्कुल गिरे हुए क्वेश्चन चल रहे हैं। उसके बाद देखो जी अगला क्वेश्चन नंबर फोर भी देख लो। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहे हैं distinct between the composite supply and mix supply, explain in the context of CGST act the liability on composite and mix supply. पहली बात तो हमें डेफिनेशन बतानी है, और दोनों की डेफिनेशन बताने के बाद फिर इनका टैक्सेबल क्या होगा, मतलब कॉम्पोजिट सप्लाई में क्या टैक्स रेट लगेगा और मिक्स सप्लाई में क्या रेट लगेगा, वो सारी बातें मुझे बतानी है। पहली बात तो कॉम्पोजिट सप्लाई की जो आपकी डेफिनेशन है ना वो सेक्शन टू थर्टी में डिफाइन है, और अगर मिक्स सप्लाई की बात करूंगा वो सेक्शन टू सेवेंटी फोर में डिफाइन है। अब अगर मैं टू थर्टी की बात करूंगा तो कॉम्पोजिट सप्लाई एक ऐसी सप्लाई है जिसमें goods goods, goods service, service goods या सर्विस सर्विस का कॉम्बिनेशन है, और जो भी ये कॉम्बिनेशन है दैट इज नेचुरल बंडल, ये अननेचुरल नहीं है, ये नेचुरल बंडल है। याद करो मैंने क्लास के अंदर भी कहा था कॉम्पोजिट सप्लाई एक ऐसी सप्लाई होती है जो प्रैक्टिकल लाइफ में देखने को मिलती है, जैसे होटल की एकोमोडेशन प्लस में सुबह का ब्रेकफास्ट। अगर बोर्डिंग स्कूल की बात करूंगा, एजुकेशन भी है, खाना पीना भी है, रहना भी है, ये सप्लाई कौन सी है? कॉम्पोजिट सप्लाई है। याद करो जी, गोलगप्पे, ओ my God, गोलगप्पे के साथ गोलगप्पे का पानी क्या है? कॉम्पोजिट सप्लाई है। मोमोज के साथ मोमोज की लाल चटनी हुई, आ, मजा आएगा सर, मोमोज का नाम मत लो सर, पहले ही बाहर नहीं निकल पा रहे, कुछ खाना पीना ही नहीं हो रहा। याद करो मोमोज के साथ जो लाल चटनी मिलती है वो क्या है? कॉम्पोजिट सप्लाई है। बट अगर मोमोज के साथ मैं कोल्ड ड्रिंक की बात करूंगा दैट इज मिक्स सप्लाई. अगर मोमोज के साथ लाल चटनी की बात करूंगा कॉम्पोजिट सप्लाई है, बट मोमोज प्लस में कोल्ड ड्रिंक क्या बन जाएगी? मिक्स सप्लाई बन जाएगी। ये बात क्लियर है। और एक बात और सोच के बताओ जी, मिक्स सप्लाई का मतलब क्या है? ऐसा बंडल जो नेचुरल नहीं है, उसमें कोई भी प्रिंसिपल सप्लाई एक नहीं होगी, उसमें हर सप्लाई अपने आप में प्रिंसिपल है। बट कॉम्पोजिट सप्लाई में जो सप्लाई होंगी उसमें एक सप्लाई ऐसी होगी जो प्रिंसिपल सप्लाई होगी। अब सेक्शन एट ये बात कहता है कि विवेक, जो सप्लाई तेरी कॉम्पोजिट सप्लाई है उसमें जो प्रिंसिपल सप्लाई होगी ना, वो जो होगी उसमें सारी सप्लाई कवर करके उसके वाला रेट लगा दियो। मतलब अगर मैं लैपटॉप प्लस लैपटॉप बैग की बात करूंगा, अब अगर लैपटॉप प्लस लैपटॉप बैग ये पचास हजार रुपए का है तो प्रिंसिपल सप्लाई क्या है? लैपटॉप है ना। अगर लैपटॉप प्लस में लैपटॉप बैग पचास हजार रुपए का है तो प्रिंसिपल सप्लाई क्या है? लैपटॉप, तो रेट क्या लगेगा? लैपटॉप वाला। बस ये बात ध्यान देना।
तो गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है, अगर कॉम्पोजिट सप्लाई होगी तो प्रिंसिपल लगेगा, अगर मिक्स सप्लाई होगी तो जो भी आपका हाईएस्ट रेट होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा। हाईएस्ट रेट मीन्स क्या है, मान लो शर्ट है, प्लस में ट्राउजर है और प्लस में मोबाइल है। अब सोच के बोलना, मोबाइल, शर्ट और ट्राउजर ये तीन चीजें हैं और हाईएस्ट रेट GST का शर्ट पर एप्लीकेबल है, तो पूरी वैल्यू पर क्या रेट लग जाएगा, शर्ट वाला लग जाएगा। और याद करो मैंने क्लास में एग्जांपल दिया था, तो शादियों में टोकरा बनता है। अगर मान लो हमारे घर में या रिलेटिव के घर में किसी की शादी है, शादी में टोकरा बनेगा, उसमें चॉकलेट्स भी होंगी, फ्रूट्स भी होंगे, कोल्ड ड्रिंक भी होगी और एक बीच में ऐसे करके पाइनएप्पल खड़ा होता है। अगर आपने देखा पाइनएप्पल का मेन काम क्या है, सेटिंग बिठाना, तो बीच में खड़ा कर देंगे ऐसे करके पाइनएप्पल। अब जब इतने सारे फ्रूट्स हैं, इतनी सारी चॉकलेट्स हैं, इतनी सारी फ्रूटीज हैं, इसमें रेट एप्लीकेबल कौन सा करूं, क्यों? क्योंकि पूरे टोकरे के मैंने बीस हजार रुपए दिए। अब गवर्नमेंट करे इसमें जो भी सामान है, जिस भी सामान में हाईएस्ट रेट होगा ना, वो हाईएस्ट रेट जो होगा वो बीस हजार रुपए के ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा। तो पहली बात तो ये समझो sir, composite supply, composite supply में आप प्रिंसिपल सप्लाई की बात करते हो, मिक्स सप्लाई में प्रिंसिपल सप्लाई की बात नहीं करते। और कॉम्पोजिट सप्लाई में प्रिंसिपल वाला रेट लगेगा और मिक्स सप्लाई में जो भी हाईएस्ट रेट होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा। तो देखो जी यहाँ पे मिक्स सप्लाई में हाईएस्ट रेट ऑफ टैक्स की बात कर रहे हैं और कॉम्पोजिट सप्लाई में जो प्रिंसिपल सप्लाई है उसको वो ट्रीट करके उसके बेस पे रेट एप्लीकेबल होंगे, ये निकल के आ रहा है जी। तो ये दोनों में डिफरेंस है कि भैया कॉम्पोजिट सप्लाई और मिक्स सप्लाई में क्या डिफरेंस है, ये आपका निकल के आ गया। अगला क्वेश्चन देख लो जी। अगला कह रहे हैं जी, लो जी, अगला कह रहे हैं state with the following is composite supply और मिक्स सप्लाई। आपको बताना है कि ये सप्लाई जो है ये कॉम्पोजिट सप्लाई है या मिक्स सप्लाई है, ये आपको बताना है जी। कह रहे हैं sale of car with warranty coverage. मैं, मैं नहीं बोलूंगा जी, मैं नहीं बोलूंगा, अपने आप बोल दो। अगर गाड़ी की सेल की है विद वारंटी कवरेज, अगर गाड़ी की सेल की है विद वारंटी कवरेज, तो क्या ये सप्लाई कॉम्पोजिट है मिक्स है? ऑब्वियस सी बात है कॉम्पोजिट सप्लाई है सर। जब भी गाड़ी बिकती है साथ में वारंटी भी जाती है, जब भी गाड़ी बिकती है साथ में वारंटी जाएगी। और अगर गाड़ी पांच लाख रुपए की है तो ये मत सोचना कि गाड़ी की वैल्यू पांच लाख रुपए की है, उसमें जो उन्होंने वारंटी आपको दी है दो साल या एक साल की, उसके जो लेबर चार्जेस हैं ऑलरेडी उस गाड़ी में इंक्लूड है। तो वैल्यू सेम है, वैल्यू सेम है, बट चीजें दो हैं। एक तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, गाड़ी सेल की प्लस में वारंटी है, तो भैया ये सप्लाई कॉम्पोजिट सप्लाई होगी और पूरी वैल्यू पर जो गाड़ी की सेल वाला रेट होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा। आगे देखो जी, गिफ्ट पैक है विद चॉकलेट्स एंड बुक्स, अपने बोल दो। अब चॉकलेट्स और बुक्स का एक गिफ्ट पैक है। अब अगर चॉकलेट और बुक्स का एक गिफ्ट पैक है, दैट इज मिक्स सप्लाई ना, ये कॉम्पोजिट तो है नहीं। और अगर ये सप्लाई मिक्स सप्लाई होगी तो इन्हें दोनों में से जो भी हाईएस्ट रेट होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा, बस ये बात ध्यान देना। तो अब जो भी हाईएस्ट रेट होगा वो देख लेंगे। Sale of refrigerator with power stabiliser, अपने आप बोल देना जी। अब अगर रेफ्रिजरेटर की सेल की जा रही है विद पावर स्टेबलाइजर, तो क्या पावर स्टेबलाइजर हर रेफ्रिजरेटर के साथ जाता है? आंसर इज नो। वो तुम्हारी मर्जी है कि तुम्हें लेना है नहीं लो। जैसे अभी मैं एसी लेके आया था तो मुझे क्या लेना था, यहाँ पे एसी के साथ वो लगता है आपका स्टेबलाइजर लगता है, एसी के साथ में स्टेबलाइजर लगता है। अब एसी के साथ में ना वो कहते हैं आजकल स्टेबलाइजर लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि आजकल जो इन्वर्टर एसी आ रहे हैं ना, वो कह रहे हैं इन्वर्टर एसी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट मैंने फिर भी स्टेबलाइजर लिया। अब अगर एसी प्लस में स्टेबलाइजर लिया तो क्या ये सप्लाई कॉम्पोजिट सप्लाई होगी या मिक्स सप्लाई होगी? मिक्स सप्लाई। तो इन दोनों में से जिस पर भी हाईएस्ट रेट होगा ना वो एप्लीकेबल हो जाएगा, बस ये पर ध्यान देना। उसके बाद hotels, hotel fund to providing accommodation with complimentary breakfast. मैंने वही आपको बताया था कि अगर होटल के एकोमोडेशन प्लस में ब्रेकफास्ट है तो ये सप्लाई क्या बन गई जी? कॉम्पोजिट सप्लाई बन गई। तो एक तो ये सप्लाई कॉम्पोजिट सप्लाई है, एक ये सप्लाई कॉम्पोजिट सप्लाई है, बाकी दोनों सप्लाई जो होंगी वो कौन सी बनेगी? मिक्स सप्लाई। तो एक बार आंसर चेक कर लो जी, composite supply, mix supply, mix supply और कॉम्पोजिट सप्लाई, ये चार पॉइंट आपके निकल के आ रहे हैं। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी अजीब लग रहा हो बताओ जी, कोई दिक्कत तो नहीं? लो जी अब अगले क्वेश्चन पे आना। अगला क्वेश्चन देखो रे क्या निकल के आ रहा है। अगला कह रहे हैं what is, what is deemed supply, explain with example. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर ये डीम्ड सप्लाई की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो GST में डीम्ड सप्लाई कहां पे है? याद करो सेक्शन 7 जो हमने सप्लाई का किया था, सेक्शन 7 जो हमने सप्लाई का किया था उसमें डीम्ड सप्लाई की बातें कहाँ हैं? कोशिश करो बता, बताने की। सर डीम्ड सप्लाई की बातें क्या है? डीम्ड सप्लाई मींस ऐसी काम जो मानो या ना मानो मानना ही पड़ेगा वो सप्लाई है। मैं दोबारा बोलूंगा, ऐसा काम मानो या ना मानो मानना ही पड़ेगा कि वो सप्लाई में कवर है। अब सोच समझ के बोलना, याद करो मैंने कहा था with consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, ये तो एक्चुअल में सप्लाई है। Import of service with consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, और वेदर इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में नहीं भी होगा तो भी इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाला काम सप्लाई बन जाएगा। बट अगर मैं सेवन वन सी शेड्यूल 1 की बात करूंगा तो वैसे फ्री वाले काम सप्लाई नहीं है। याद करो वहां पे लिखा था कि फ्री वाले काम को भी हम सप्लाई में कवर कर लेंगे अगर वो शेड्यूल 1 में कवर हो जाते हैं। और अगर मेरी, मेरी रेगुलर बैच का, अगर, अगर मेरे रेगुलर बैच का कोई बच्चा बैठा हो, अगर उसको ध्यान आ रहा हो, तो याद करो हमने क्लास में कहा था कि शेड्यूल 1 जो है ना, माने या ना मानो मानना ही पड़ेगा, वो सप्लाई में कवर होंगे, that is deemed supply. Sir deemed supply means क्या है कि जो चीज एक्चुअल में कई बार एग्जिस्ट नहीं करती उसको एग्जिस्टेंस में लेके आने के लिए डीम्ड वर्ड यूज होता है। तो गवर्नमेंट ने बोला जो शेड्यूल 1 में आपके 4 पैरा हैं, जो शेड्यूल 1 में 4 पैरा है जहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट वाले काम हैं, विदाउट कंसीडरेशन वाले काम हैं, तो उनको भी हम सप्लाई में कवर कर देंगे चाहे फ्री ऑफ कॉस्ट में ही क्यों ना हो। तो देखो जी एक बार, deemed supply means every event or transaction where no or inadequate consideration is received for the supply। एक तो देखो जी शेड्यूल 1 पैरा 1 लिखा हुआ है जी, ये सारे उसके एग्जांपल, फिर शेड्यूल 2 हो गया, फिर पैरा सॉरी पैरा 2 हो गया, पैरा 3 हो गया, और फिर आपको हो गया जी पैरा 4। ये चारों काम जो हैं ये भी सप्लाई में कवर हो जाएंगे, इसको मानते हैं डीम्ड सप्लाई, बस ये पर ध्यान दो। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन बाई चांस बन जाए ना कि डीम्ड सप्लाई के बारे में डिफाइन करो, इट मीन्स पता क्या कहना चाह रहा है, शेड्यूल 1 के चारों पैरा जो हैं उसके बारे में डिफाइन करो जी, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6।
इसको भी एक बार छोड़ो, इसको भी छोड़ो, ये हमारा आगे जाके भी आएगा। एक क्वेश्चन मुझे और करवाना था, बातचीत मत करो, रुक जाओ। हाँ ये देखो जी, एक ये वाला क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, और एक ये वाला क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। बाकी दो क्वेश्चन जो है मैं आपको घर से कुछ रीड करना दूंगा, वो क्वेश्चन हमारे उसके बेस पे है। अगर मैं आज करवा दूंगा ना, मुझे तो समझ में आए हुए हैं, मैं समझा भी दूंगा। ऐसा ना हो कि बच्चे के तोते उड़ जाएं, बच्चा कहे यार अगर काश पहले पढ़ के आया होता तो कुछ समझ में आ जाता। ठीक है, तो मैं दो तीन टॉपिक पढ़ने दूंगा जी। एक तो मैं दोबारा बोलूंगा टाइम ऑफ सप्लाई वाला पॉइंट, टाइम ऑफ सप्लाई वाला चैप्टर आप ये पढ़ के आओगे, ठीक है। और दूसरा, दूसरा जो आपका सप्लाई रिलेटेड चैप्टर है, जैसे जो भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं सप्लाई वाले कर रहे हैं, बट मुझे एक बार शेड्यूल टू, शेड्यूल थ्री और शेड्यूल वन की कंप्लीट रिवीजन चाहिए। एक तो सप्लाई का पूरा चैप्टर, चाहे वो कंपोजिट सप्लाई हो चाहे मिक्स सप्लाई हो, इवन चार्जिंग सेक्शन भी बीच में इंक्लूड कर लेना। तो हमारी बुक में चैप्टर नंबर फोर सप्लाई का, chapter number five composite supply and mix supply का, चैप्टर नंबर सिक्स आपका चार्जिंग सेक्शन है। तो ये तीनों अगर आप रिवीजन करके आओगे ना, तो नेक्स्ट क्लास में जो कुछ पॉइंट मैंने पेंडिंग करवाए हैं वो नेक्स्ट क्लास में समझ में आ जाएंगे। बट एक बार आओ जी क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व के ऊपर आओ। क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ना, are self supply taxable under GST. मैं नहीं बताऊंगा जी, आप बताओ क्या सेल्फ सप्लाई भी GST में टैक्सेबल है? सर मैं बता बता के थक चुका हूं, आंसर इज यस, क्योंकि GST की डेफिनेशन में बाय एनी पर्सन लिखा है, टू अनदर पर्सन नहीं लिखा। मतलब by one person, by one person अगर टू अनदर पर्सन लिखा होता फिर मैं कहता सेल्फ सप्लाई यहां पे कवर नहीं है। बट अगर हेड ऑफिस टू ब्रांच की बात करूंगा, अगर दोनों अलग अलग स्टेट में हैं, रजिस्ट्रेशन दोनों का अलग अलग है, वो डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। इवन अगर मान लो सेम स्टेट में है और उन सेम स्टेट में दो बिजनेस हैं और दोनों के रजिस्ट्रेशन अलग अलग होंगे, तो वो दोनों भी आपके सप्लाई में कवर होंगे, उन पे भी GST की बातें होंगी। तो मैंने क्लास में समझाया भी था कि भैया अगर हेड ऑफिस टू ब्रांच है, अगर इन दोनों का रजिस्ट्रेशन सेम है तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर जहां रजिस्ट्रेशन अलग अलग होंगे, that is a deemed distinct person, उस केस में GST की एप्लीकेबिलिटी होगी। तो सेल्फ सप्लाई भी यस GST में कवर होती है, उस पर भी GST लग सकता है। देखो ये क्या लिखा है, inter state self supply sir stock transfer, branch transfer और consignment sale shall be taxable under GST even though such transaction may not involve the payment of consideration. However intra state, देखो इंट्रा स्टेट की बात कर रहे हैं, self supply are not taxable subject to not opting for registration as a business vertical. मतलब अगर अलग अलग रजिस्ट्रेशन है उस केस में GST की बातें होंगी। अगर सेम स्टेट में अगर एक रजिस्ट्रेशन है सेम पेन के अंदर, उस केस में कोई रिक्वायरमेंट नहीं। बट अगर हाँ डिफरेंट स्टेट की बात करोगे उस केस में दोनों स्टेट को करवाना पड़ेगा। अगर हेड ऑफिस टू ब्रांच क्यों ना हो, दैट इज डिस्टिंक्ट पर्सन, उस केस में GST की बातें हो सकती हैं।
ठीक है। तो self supply taxable under GST, answer is yes. उसके बाद देखो जी लास्ट क्वेश्चन, आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन है जी, बहुत ध्यान से देखना जी, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। Discuss whether the following transaction will be considered as supply और नॉट अंडर GST. क्या ये सप्लाई GST में है या नहीं है? पहला, an individual buy a car for personal use and after a year sell it to a car dealer. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर मैंने गाड़ी परचेस किया अपने पर्सनल यूज के लिए और एक साल के बाद गाड़ी डीलर को बेच दी, तो विद कंसीडरेशन तो है बट इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में नहीं है। और अगर विद कंसीडरेशन होगा इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में कवर नहीं होगा तो वो सप्लाई में कवर नहीं होगा। तो क्या ये वाला काम सप्लाई में कवर होगा? आंसर इज नो। तो जी पहले पे तो नो आ गया। दूसरा देखो जी, a dealer of air conditioner is permanently transfer an air conditioner from his stock in trade for personal use as resident. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अगर मैं दुकान का एसी घर में उठा के लेके आ गया, मेरी दुकान एसी की है जी, मेरी दुकान एसी की है, और वहां से एक एसी घर में उठा के लेके आ गया, अब अगर जैसे ही घर में उठा के लेके आया है परमानेंट ट्रांसफर, बिजनेस एसेट, अब ये देखना है आईटीसी मैंने लिया होगा नहीं लिया होगा। अब अगर मैं उस एसी का आईटीसी ले चुका हूं फिर तो सेवन वन सी के पैरा वन में सप्लाई बन जाऊंगा। मैं दोबारा बोलूंगा जी, अगर आप मैं उस एसी का, अगर मैं उस एसी का आईटीसी ले चुका हूं, क्योंकि अगर मेरी एसी की दुकान है, मान लो मैं उसको आईटीसी ले चुका हूं और मैं उसको परमानेंटली अपने बिजनेस में लेके आ रहा हूं, तो अब याद करो पैरा वन में क्या लिखा था, पैरा वन में लिखा था permanent transfer business asset ITC not availed, ITC not availed या आईटीसी अवेल्ड, आईटीसी अवेल्ड और विदाउट कंसीडरेशन, ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी तो पैरा वन में सप्लाई बन जाएगा। अब एक बार बताओ जी, यहाँ पे क्या ये सप्लाई में कवर होगा? आंसर इज, देखो लिखा ना serial number one schedule one, para one आ गया, परमानेंट ट्रांसफर और disposal business asset where ITC has been availed on such asset shall constitute supply under GST even where no consideration is involved. तो पहली बात, अगर आपने इसका आईटीसी ले लिया है तो आप यहाँ पे सप्लाई में कवर हो जाओगे पैरा वन के अंदर। उसके बाद देखो जी, प्रोविजन ऑफ सर्विस और goods by a club association और सोसाइटी टू इट्स मेंबर। याद करो सर, अन याद आ रहा कुछ आपको? बोलो पूरी लाइन, लाइन बोलो पूरी। अन, चलो पहले आप बोल दो, बच्चा बातें कर लेना पहले, पूरी बातें कर ले। इधर सुनो ध्यान से, याद करो शेड्यूल टू का जो पैरा सेवन था, अनइनकॉर्पोरेटेड एओपी बीओआई। अगर अनइनकॉर्पोरेटेड एओपी बीओआई अगर अपने मेंबर्स को सप्लाई कर रहे हैं तो वो गुड्स की सप्लाई में कवर होगा और गुड्स वाला GST लगेगा। तो देखो कह रहे हैं provision of service of goods by club और एसोसिएशन और सोसाइटी टू इट्स मेंबर, तो उस केस में क्या GST लगेगा सर? बिल्कुल सौ परसेंट लगेगा, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे लगेगा जी। देखो this definition is included in the definition of business, ये बिजनेस में कवर होती है इसलिए यहाँ पे GST एप्लीकेबल हो जाएगा।
लो मैं सोच रहा हूँ एक और क्वेश्चन कर लेते हैं जी, बस एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन प्लीज, जाओ मत मेरे बच्चे, जाओ मत, बस पाँच मिनट रुक जाओ, मेरे कहने से रुक जाओ, पौना घंटा एक घंटे की तो बात है, फिर तो आपने पता नहीं मेरे, मेरे से कब मिलना है यार, कैसे मिलना है, ठीक है, ऑब्वियस बात है, एक दिन के बाद मिलते हो आप। बच्चा कहता है हम तो डेली मिलने को तैयार, आप डेली आओ तो सही। ओ माई गॉड, इतना प्यार। इधर देखो ध्यान से, discuss whether the following transaction activity will be treated as supply of goods service, मतलब इसको गुड्स मानेंगे सर्विस मानेंगे। Transfer of right to use goods, आपने बोल देना transfer of right to use goods, मैंने कहा था transfer of right in goods हो या transfer of right to use any goods हो, दोनों ही केस में सप्लाई ऑफ सर्विस बनते हैं। वर्क कॉन्ट्रैक्ट, हाँ जी आपने बोल देना वर्क कॉन्ट्रैक्ट और कैटरिंग सर्विस, याद आ रहा है कुछ आपको? कॉम्पोजिट सप्लाई, इसको क्या मानेंगे? सर्विस की ही सप्लाई मानेंगे। सप्लाई ऑफ सॉफ्टवेयर, याद करो जी पैरा फाइव, सॉफ्टवेयर की सप्लाई, ये भी किसमें कवर होगी? सर्विस में कवर होगी। और goods supplied on hire purchase base, ये जो होंगे ये गुड्स की सप्लाई में कवर होंगे। पैरा वन का पॉइंट नंबर थ्री, अगर गुड्स ट्रांसफर किया, टाइटल ट्रांसफर किया फ्यूचर डेट में, मतलब हायर परचेज वाला केस जो होगा वो गुड्स की सप्लाई में कवर होगा जी। देखो ये पहला case supply of service, yes. अगला केस जी work contract supply of service, yes. और फिर अगला वही पैरा फाइव वाला सप्लाई ऑफ सर्विस, यस। और फिर लास्ट क्या बनेगा? Future date supply of goods. Oh my god, मेरे चारों के चारों सही हो गए जी, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन है जी, एक बार हमने कंप्लीट कर लिए। अब नेक्स्ट क्लास में अगर टाइम हो, इस चैप्टर के क्वेश्चन हैं, हम्म, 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 हाँ इस चैप्टर के टोटल मिला के अठारह क्वेश्चन है जी, एटीन क्वेश्चन है। अब जितने क्वेश्चन आज हमने कंप्लीट कर लिए वो तो कर ही लिए, जो नहीं कंप्लीट किए ना एक बार प्लीज रीड करके आ जाना, प्लीज आपने रीड करके आना है। अगर आप रीड करके आओगे बहुत बढ़िया लगेगा आपको। और मैं दोबारा बोल रहा हूँ, प्रैक्टिस मैनुअल करते हुए बिल्कुल भी कोताही मत बरतना सर। आज सीए इंस्टीट्यूट हो या CS इंस्टीट्यूट हो, उनका सौ परसेंट ट्रस्ट अब अपने मटेरियल पर है। और बच्चा मटेरियल छोड़ के जाता है क्यों? कि ताकि वो गलत ना हो। जहां जहां गलती होगी मैं अपने आप रिवाइज करवा दूंगा। आपने बिल्कुल ये लगा लो, कहते हैं ना निस्वार्थ भाव से, मतलब बिना दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन लिए बस आपने यहाँ पे आके बैठ जाना है। हाँ, जब प्रैक्टिस मैनुअल कंप्लीट हो जाएगा ना, आप खुद देख लेना कॉन्फिडेंस कितना बिल्डअप होगा जी। और बहुत सारे बच्चे कर नहीं रहे, तभी मैंने आपको एक काम दिया है। क्या काम दिया है कि STUDENT DARBAR SESSION से क्या फायदा आपको मिलता है, कितनी इंप्रूवमेंट होती है, ठीक है, आपको दिल से बताना है। मैं कह रहा हूं अगर दिल से आएगा तो लिखना, नहीं तो मत लिखना, कोई दिक्कत नहीं। मेरा सिर्फ एक स्वार्थ है कि बाकी अब जब बच्चे उसको पढ़े, उनको भी लगे कि नहीं वाकई हमें अटेंड करना चाहिए, हमारे भले की बात हो रही है। डिग्री मुझे नहीं मिलनी सर, डिग्री आप लोगों को मिलनी है एग्जीक्यूटिव से भी जल्दी।
ठीक है। तो प्लीज़ मैं कह रहा हूँ डेली आया करो और जरूर अटेंड किया करो जी, ठीक है। और बहुत जल्दी आपके लिए मैं एक सरप्राइज भी लेके आने वाला हूँ, बहुत जल्दी सरप्राइज लेके आऊँगा। और उससे पहले, उससे पहले क्या करना है आपने, ये कमेंट बॉक्स में अपने फीडबैक लिखने हैं जरूर, ताकि उससे मुझे पता लगे कि हाँ भाई और क्या करना है। और बाकी थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए। और जिनको अच्छा लगे लाइक ठोक दो, ठोक दो, दबाना नहीं, लाइक ठोक दो। और जिनको नहीं अच्छा लगे डिसलाइक तो वो करते ही हैं, बट प्लीज़ मैं दोबारा बोलूँगा कमी जरूर बताएं उन्हें क्या अच्छा नहीं लगता, ताकि मैं अपनी कमी को सुधारूं। मैं कमी सुधारने वालों में से हूँ, उस पर अड़ने वालों में से नहीं हूँ, ठीक है। चलो जी फिर बाकी मुलाकात करेंगे नेक्स्ट क्लास मेरी सेम टाइम सेम जगह। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, गॉड ब्लेस यू जी, love you all, bye bye.